Okay, so range का हमने देखा एक simple quadratic. Now second part is basically quadratic upon quadratic का रेंज। ये भी एक टाइप ऑफ क्वेश्चन है। फॉर एग्जाम्पल सपोज आपको गिवन है y equal to 2x square plus 3x minus 4 upon x square plus x plus 1। इसका रेंज हमें फाइंड करना है। ना how do we find this range? तो स्टैंडर्ड मेथड है, स्टैंडर्ड स्टेप्स हैं that you need to follow. And the first step is cross multiply कर दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो you get like this. अब now we will make it a quadratic in x. X में क्वाड्रेटिक बनाने का मतलब y minus 2 into x square plus y minus 3 into x plus y plus 4 equal to 0। यहां से हम y का वैल्यू निकालेंगे। Y का वैल्यू ही बेसिकली रेंज होता है, लेकिन डायरेक्टली y का वैल्यू की जगह we know that कि भाई x तो हम रियल नंबर ही लेने वाले हैं, because x belong to R होगा, हमें इमेजिनरी नंबर थोड़ी पुट करना होगा, हमें तो सिर्फ रियल नंबर के लिए ही रेंज निकालनी होती है, because domain is maximum set of real number, उससे कम होगा रेस्ट्रिक्टेड में, नहीं तो आर होगा। तो x अगर रियल है तो कंडीशन क्या होती है, टेल मी। इस क्वाड्रेटिक में अगर x real है तो उसका कंडीशन होता है d should be greater than equal to 0। We'll always write for real x d should be greater than equal to 0। अब d हो जाएगा b square minus 4ac greater than equal to 0। अब स्क्वायरिंग करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, तो y square minus 6y plus 9 minus 4 into y square plus 2y minus 8। Y square minus 4y square is minus 3y square minus 6y minus 8y minus 14y and 9 plus 32 is 41। अब यहां से हमें क्या मिलेगा, y का वैल्यू। कैसे, wavy curve method, simple inequality का कॉन्सेप्ट है। Y का वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ थोड़ा गंदा सा आएगा, बट एक्चुअल क्वेश्चन में थोड़े अच्छे आएंगे। तो let me find out, let's see कि क्या मिलता है, कितना गंदा आता है। Minus b plus minus under B square minus 4ac, 4ac का मतलब 12 into 41 with minus minus plus हो जाएगा, तो 41 2 are 82 and 41 49 492 upon 2a that is minus 3। ये क्या मिला 196 and 492 comes out to be 688। Check कर लो, अपॉन -6, तो 14 प्लस माइनस 688। अप्रोक्सीमेट वैल्यू अगर मैं पूछता हूं तो उसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या आएगा? 25 का स्क्वायर 625 होता है, 27 का 729 होता है, 26 का स्क्वायर 676 होता है। तो ये 26.1 मान लेते हैं, अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले रहे हैं, बहुत एक्यूरेट वैल्यू की चिंता ना करना। So this gives me 40.1 upon minus 6 and minus 12.1 upon minus 6. This comes out to be minus 6 point something and minus 2 point something. Sign लगाओगे तो आएगा plus minus plus, actually no, minus plus minus. आपको चेक करना चाहिए हर बार, प्लस माइनस प्लस नहीं होता है। अब हमें पॉजिटिव चाहिए और पॉजिटिव यहाँ पे आ रहा है, इसका मतलब the value of y must lie between छोटे वाले रूट से बड़े वाले रूट तक, मतलब -7, इसको और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं, 7 प्लस माइनस 13.05 अपॉन -3, और I can say कि पूरा लिख लेते हैं, -14 प्लस माइनस रूट 668 बाई 6। तो छोटा वाला है minus and that will be plus. So this is your range of the quadratic. इसका वैल्यू हमेशा इन नंबर्स के बीच में ही होगा, हमेशा -6 पॉइंट समथिंग से -2 पॉइंट समथिंग के बीच में ही होगा। मतलब हमेशा निगेटिव आ रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? Let's find out. कुछ तो गड़बड़ है। 0 अगर लोगे तो -4 आएगा, -4 तो सही है। 1 अगर लिया तो क्या मिलेगा? 1 लोगे तो 1/3 आएगा। कुछ गड़बड़ है रूट फाइंड करने में। ओके ओके, प्लस है ये और प्लस अपॉन -6। ओके, ये माइनस अपॉन -6 है, -6 करोगे तो ये +2 आएगा, Okay, so range is -6 point something से 2 point something. चलो 5 पुट 1 पुट करते हैं, 1 पुट किया तो 1/3, that is working. So whatever value of x you take, it will always lie between this and this. इससे कम ज्यादा कुछ नहीं हो सकता। ये मैंने एक रैंडम क्वेश्चन लिया था just to give you an idea. Now I am going to give you a good question जिसमें ऐसा गंदा सा आंसर नहीं आएगा, अच्छा सा आंसर आएगा, तो आप उसको सॉल्व करें and then we will take from there. So y का वैल्यू लेते हैं x square minus x plus 1 upon x square plus x plus 1. You need to find range of this. Take your time, pause कर लो और फाइंड करो, मेथड आपके सामने है तो इसको पॉज करके प्रॉपर सॉल्व करो और देखो क्या मिलता है। ये मैं एक बार के लिए हटा देता हूँ, इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है, that's okay, that will not make any difference. मैं सॉल्व करने वाला हूँ, सॉल्व कर रहा हूँ। आपने अगर नहीं किया अभी तक तो प्लीज पॉज करके अपने आप सॉल्व कर लीजिए। Now this is y minus 1 into x square, y plus 1 into x plus y minus 1. Then we will write for real x d should be greater than equal to 0. ये स्टेप लिखना चाहिए आपको, आदत में डाल लो, it should be in your habit. तो हो जाएगा b square minus 4ac, a और c दोनों सेम है तो स्क्वायर हो गया, greater than equal to 0। Now what, एक तरीका है कि पूरा का पूरा स्क्वायरिंग ओपन कर लो, but what I am saying is ये a square minus b square है, this is y plus 1 square 2y minus 2 square, बोलो यस और नो। अब a square minus b square is a plus b, बोलो a plus b क्या है, पॉज कर लो और फाइंड करो a plus b which is 3y minus 1। अब a plus b into a minus b होता है, पॉज कर लो और a minus b find करो, minus y plus 3, this is it. अब नंबर लाइन बनाएंगे तो यहां से रूट आएगा 1/3 और यहां से रूट आएगा 3, तो 3 और 1/3। साइन लगाएंगे तो आएगा माइनस प्लस माइनस, हमें पॉजिटिव चाहिए तो what we got it 1/3 से 3। आपको प्लस माइनस लगाना नहीं आता है अगर है तो आप वेवी कर्व इनइक्वलिटी वाला वीडियो देखिए, PRACTICE हो जाएगी कि हर पार्ट में अलग अलग चेक करना चाहिए, अच्छी बात है। बाकी ज़्यादा PRACTICE हो तो आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। So what we are getting that इसका वैल्यू हमेशा 1/3 से 3 के बीच में ही है।
और इक्वालिटी भी है तो क्लोज इंटरवल कर देते हैं। क्लोज ओपन पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस नहीं होना चाहिए इस पे, क्योंकि ओपन क्लोज में प्रॉब्लम्स होती हैं। इसमें अगर देखोगे तो ओपन क्लोज का प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए ऑप्शन देख करके डिसाइड करना कि मुझे ओपन क्लोज पे दिमाग लगाना है या नहीं लगाना है। अगर दिमाग लगाना है तो फिर वैल्यू पुट करके चेक करना कि भाई 3 आता है या नहीं आता है, 1/3 आता है या नहीं आता है। मतलब थोड़ा उसमें टाइम डिवोट करोगे तो अच्छा रहेगा। मोस्टली तो सब कुछ ओके है, बट फिर भी टाइम डिवोट करना चाहिए। ओपन और क्लोज दोनों अगर ऑप्शन में है तो क्लोज के लिए प्रॉपर उस पॉइंट पे चेक करने के बाद ही प्रोसीड करना चाहिए। Now I am going to give you another idea about this question. What do you see that कि this is a fraction which is not proper. ये प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है क्योंकि ऊपर का डिग्री नीचे से कम होता है प्रॉपर में। तो ऐसे में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। जब लॉन्ग डिवीजन करोगे तो ऐसा मिलेगा हमें, देख लो एलसीएम ले लो, you will get to know कि सही है सब कुछ। अब मैं काम करता हूं, x से पूरे को डिवाइड कर देता हूं, x को पूरे से डिवाइड कर दिया, अज्यूमिंग that कि x is not equal to 0। लेकिन ऐसा तो कोई है नहीं कि x 0 नहीं हो सकता। तो अगर डिवाइड करना है तो x equal to 0 वाला केस अलग से ले लो, और x को अगर 0 पुट करोगे तो y का वैल्यू 1 आएगा, और x अगर 0 नहीं है तो बाकी का केस हो गया। Now you see something, what you see is this part which is x plus 1 by x। आपको पता है x plus 1 by x के बारे में। X plus 1 by x is either greater than equal to 2 और less than equal to -2। X plus 1 by x का वैल्यू कभी भी -2 से 2 के बीच में नहीं होता है, ये हमारा स्टैंडर्ड रिजल्ट है। अब जब इसमें प्लस 1 करोगे तो ग्रेटर देन इक्वल टू 3 और लेस देन इक्वल टू -1 आ जाएगा। अब जब उसको 2 से डिवाइड करोगे तो अब ये स्टोरी वापस से आपको रेंज वाले वीडियो में ज़्यादा डिटेल में आएगा, तो you will learn that कि जब इसको 2 से डिवाइड करोगे तो स्टोरी क्या है कि x plus 1 plus 1 by x belong to minus infinity से -1 यूनियन 3 से इंफिनिटी है, -1 से छोटा या 3 से ज़्यादा। तो जब उसको 2 अपॉन करोगे तो that will give you 2 upon minus infinity is 0, 2 upon minus 1 is -2, 2 upon 3 is 2 upon 3 and 2 upon infinity is 0. So what we get is -2 से 2/3 माइनस एक सिंगल नंबर 0 माइनस एक सिंगल नंबर 0। अब ये रेंज का एक कॉन्सेप्ट है, उसी Chapter में आपको क्लैरिटी आएगी, बट अगर आपने वो Chapter देखा हुआ है तो आप ये समझ पाएंगे। अब इसको 1 में से माइनस करना है। अब 1 में से माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, 1 माइनस माइनस 2 is 3, और 1 माइनस 2/3 is 1/3, 1 minus 0 is 1। तो ये जो टर्म है इसका रेंज आया 1/3 से 3 except 1। So finally x square minus x plus 1 upon x square plus x plus 1, मतलब इस पूरे का रेंज क्या आएगा, 1/3 से 3 माइनस 1। लेकिन यहां पे एक 1 वाला केस भी तो है, and that will give you कि भाई -1 कैंसिल हो गया, इसमें -1 नहीं है, यहां -1 है, तो रेंज तो सारा का सारा केस लेना पड़ेगा, उनका यूनियन लेना पड़ेगा। यूनियन लोगे तो रेंज आ गया 1/3 से 3, रेंज आ गया 1/3 से 3। अब यूजुअली हम मेथड यही यूज करते हैं, this is what we are going to use throughout. ये मैंने सिर्फ आपको एक अंडरस्टैंडिंग के लिए समझाया है, जो रेंज वाले क्वेश्चन में किसी और क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलता है, लेकिन otherwise this is your actual method. Restricted में आपको वैसा करना पड़ेगा, लेकिन अभी रेस्ट्रिक्टेड की बात नहीं करते हैं। So this is your actual method of finding range of quadratic upon quadratic. इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, तो we will continue solving some more questions, so stay tuned. So now we are going to solve these three questions. First question अगर मैं सॉल्व करता हूं तो उसमें तरीका क्या है, 2xy minus 3y is x square plus 2x minus 11। Difference क्या है बाकी क्वेश्चन से अगर देखोगे तो नीचे क्वाड्रेटिक नहीं है, लीनियर है, तो भी it will work. ऊपर लीनियर नीचे क्वाड्रेटिक तो भी it will work, दोनों क्वाड्रेटिक तो भी काम करता है, not going to make any difference. So now this is what we get, 2xy minus 3y। अब x में क्वाड्रेटिक बनाओगे तो x square, x के साथ देखोगे तो 2 माइनस 2y आएगा और फिर 3y minus 11 आएगा। ये आप देख लो, समझ लो। क्रॉस मल्टीप्लाई किया x में quadratic. And now what we do, we write for real x d should be greater than equal to 0, that B square minus 4ac should be greater than equal to 0। अब 4 4 4 पूरा मैं कैंसिल कर दूंगा, तो y square minus 2y plus 1 minus 3y plus 11 greater than equal to 0। तो that is y square minus 10y plus 2 equal to 0। Y का वैल्यू क्या मिला, y का वैल्यू फाइंड करो। तो y का वैल्यू फाइंड करते हैं minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a, 2xy minus, okay minus 6y है, क्योंकि यहाँ पे भी क्या है, ये जैसे ही रूट में गंदा नंबर आया मुझे लगा कुछ गलती हो सकती है, क्योंकि बुक्स के जो क्वेश्चन होते हैं वो एक्चुअली थोड़े सिस्टमैटिक होते हैं, बिल्कुल रैंडम सा कुछ नहीं आने के चांसेस हाई होते हैं, इसलिए मैंने एक बार चेक किया तो पता चल गया कि गड़बड़ क्या है। Minus 6y equal to x square 2x minus 11, that gives me x square plus 2x minus 2xy plus 6y minus 11। तो b square minus 4ac हो जाएगा। This 4 cancelled out, तो मिला 6y plus 11, तो minus 6 minus 2 is minus 8। अब रूट निकालेंगे तो यहाँ पे रूट्स आ जाएंगे 2 and 6। देखो तो बुक का क्वेश्चन होने का यही एडवांटेज होता है कि नंबर्स थोड़े अच्छे अच्छे आते हैं। So what we get is positive, मतलब ये वाला वैल्यू, मतलब y belongs to minus infinity से 2 union 6 to infinity, means y does not belong to 2 to 6, or we can say y can take any value except between 2 and 6. अब ये क्वेश्चन किसी भी तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन अल्टीमेटली सॉल्व तो आपको ऐसे ही करना है। अभी तक जो हमने दो क्वेश्चंस किए दोनों में वैल्यू आया था अल्फा से बीटा के बीच में, यहाँ क्या है अल्फा से बीटा के बाहर। It's not necessary कि हमेशा ये 2 से 6 के बीच में ही आएगा, हो सकता है 2 से 6 के बीच में हो ही नहीं। आप जो भी वैल्यू चाहे x का ले लो, it will never lie between 2 and 6। That is what it's all about. X को 0 लोगे तो क्या मिलेगा, -11 बाई -6, मतलब 11 बाई 6, 11 बाई 6 इसके बीच में होता है नहीं होता है, 2 से कम होता है 11 बाई 6। तो whatever value of x you take, it will always be either less than 2 or greater than 6. That is what this question is all about. अब इसको मैनिपुलेट करके जो दूसरा तरीका मैंने बताया था सेट करने वाला, उससे भी सॉल्व कर सकते हैं, but no need at the moment.
सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या होगा, y into x square plus 3x equal to x square minus x minus 2। अब x में क्वाड्रेटिक बनाओ, सॉल्व करो, पॉज करो वीडियो को, सॉल्व करो, you are going to get a very good result. तो x square के साथ आया y minus 1, x के साथ आया 3y plus 1 और plus 2 equal to 0। Then we write for real x d should be greater than equal to 0। Now what, d हो जाएगा 3y plus 1 का whole square minus 4ac। This is 9y square plus 6y plus 1 minus 8y plus 8 greater than equal to 0। Now what do we get? इसके रूट्स निकालते हैं। इसके रूट्स निकालोगे तो आएगा minus b plus minus b square minus 4ac upon 2 into 9। ओहो, ये क्या हुआ, इसके तो रूट्स इमेजिनरी आ रहे, रूट इमेजिनरी आ रहे, अब क्या करें? तो ये अच्छी बात है या खराब बात है? एक्चुअली में हमें लगता है कि अरे रूट निगेटिव आ गए, अब क्या करें, बट ये अच्छी बात होती है क्योंकि रूट निगेटिव आने का मतलब बहुत सारे केस नहीं होंगे, सॉरी रूट इमेजिनरी आने का मतलब एक ही केस होगा, या तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा या हमेशा निगेटिव होगा। ये आपको वेवी कर्व में मैंने बताया हुआ है। Now we see that इसका d negative है और a positive है, इसका मतलब ये जो क्वाड्रेटिक है वो हमेशा पॉजिटिव होगा। It will always be positive for all y belong to R। मतलब y का वैल्यू कुछ भी कर लो ये पॉजिटिव ही होगा। और इसका मतलब रेंज क्या हुआ, range is minus infinity to plus infinity. तो देखो पहले केसेस में आया था कि अल्फा से बीटा के बीच में, इसमें क्या आया अल्फा के पहले बीटा के बाद, यहां क्या आया कुछ भी हो सकता है, जो चाहे वैल्यू रखना है वो वैल्यू रखो, x का कोई ना कोई वैल्यू मिल जाएगा। It will take all the values from minus infinity से plus infinity. This is called all the variations. तो देखना यहाँ पे क्वाड्रेटिक का रूट नहीं आया, ये बहुत अच्छी बात होती है, ये हमेशा पॉजिटिव है और वही हमें चाहिए था। इसका मतलब y कुछ भी लोगे अपना काम चल जाएगा। So what we are getting is this. अब यहाँ पे जो y लिखा है वो एक्चुअली y नहीं है, वो एक्चुअली ये है कि 9y square minus 2y plus 9 is greater than equal to 0 for all y belong to R। तो y का वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी सब कुछ है। जो पहले y लिखा था वो एक्चुअली होता था ना ax square plus bx plus c को y लिखते थे, मतलब पूरे क्वाड्रेटिक का वैल्यू। यहाँ क्वाड्रेटिक y में है तो उसको ऐसे लिख देते हैं, नहीं तो z लिख सकते हो। So this is One more variety. Now we are going for this third question. Third question में क्या है देखना, लिखा है कि y equal to ax square minus 7x plus 5 upon 5x square minus 7 plus a belongs to R, मतलब can take all the values, can take all the values, या बोलेंगे have range R, या फिर बोलेंगे converts to full number line. इस सबका मतलब वही है कि इसका रेंज are है। Convert to full number line मतलब इसकी वैल्यू कन्वर्ट किस में होगी, पूरे नंबर लाइन में, मतलब माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी, या लिखा होगा belongs to minus infinity to plus infinity, या बिलोंग टू are, सबका मतलब एक ही है। तो you try to attempt this question and I am going to solve this. <coughs> Okay, so third question की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में भी वही स्टोरी है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 5yx square minus 7xy plus ay equals to ax square minus 7x plus 5। Second step में क्या करते हैं, क्वाड्रेटिक बनाते हैं। क्वाड्रेटिक में 5y minus a, x के साथ देखोगे तो minus 7y plus 7, constant देखोगे तो ay minus 5। Then what we say? We say for real x, d should be greater than equal to 0. करते हैं भाई, d निकालोगे तो आएगा 49y square plus 49 minus 28y, नहीं 28 नहीं 98, 2ab minus 4ab, मतलब 5y minus a, ay minus 5 should be greater than equal to 0. This gives me minus 4, 5ay square minus a square y minus 25y plus 5a. What do we get? 49 minus 20a y square. Y के साथ क्या है? Minus 98y plus 4a square y. Constant देखोगे तो this is 49 plus 100y minus 20a greater than 0। काफी कॉम्प्लेक्स सा हो गया है, let me check again, अगर कुछ गलती होगी तो पता चल जाएगा आपको भी, क्लैरिटी थोड़ी ज्यादा आ जाएगी। 5yx square 7xy plus ay equal to ax square minus 7x plus 5। X में क्वाड्रेटिक, एक्स स्क्वायर का टर्म है 5y minus a, x का टर्म है माइनस 7y plus 7 और कॉन्स्टेंट टर्म है ay minus 5। For real x d greater than equal to 0। D क्या है? B square a square plus b square plus 2ab, 2ab will be minus 7 7 49 298 minus 4a and c। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 5ay square minus 25y minus a square y। All good, looks good. तो 49y square minus 20ay square, y के साथ माइनस 98 और y के साथ प्लस 4a square और ये बच गया। ओके, ये भी y के साथ ही देखो, तो प्लस 100y है तो अंदर माइनस 100 हो जाएगा। 98 माइनस 100 is minus 2, minus multiply कर दिया तो 2 प्लस 4a square. देखो काम थोड़ा आसान हो गया। तो ये 98y था, ये 100y था, तो 2y आ गया। और कांस्टेंट टर्म देखोगे तो 49 and minus 20a, 49 minus 20a greater than equal to 0। अब यहाँ तक तो स्टोरी सेम थी। इसके बाद क्या कहता है, this belongs to R, मतलब y can take any value. This implies that कि quadratic greater than equal to 0 for all y belong to R. Y की हर वैल्यू के लिए ये ट्रू होना चाहिए, क्योंकि गिवन है कि इसका रेंज R है, मतलब ये हमेशा ट्रू है। कोई क्वाड्रेटिक हमेशा पॉजिटिव है कब? सोच लो, क्वाड्रेटिक हमेशा पॉजिटिव कब होता है? जब, पॉज करो एंड थिंक ऑफ it, जब a positive और d negative होता है। देखो यहां भी यूज किया था, क्वाड्रेटिक हमेशा पॉजिटिव कब होगा? जब a positive d negative होगा। That gives me a positive and d, d क्या होगा? 4a square plus 2 का square minus 4a and c less than 0। देखने में गंदा लग रहा है लेकिन मुझे अच्छी चीज मिल गई इसमें। क्या है देखना, this is 4 into 2a square minus 1 का square minus 4, what is this, 49 minus 20a का स्क्वायर।
This gives me a is less than 49 by 20। ये 4 4 कैंसिल हो गया, दिखा कुछ? पूरा स्क्वायरिंग करके सॉल्व कर सकते हैं, but what I am going to do is a square minus b square. A plus b will give you 2a square minus 20a plus 48, and a minus b will be 2a square plus 20a minus 50। इसके बाद क्या करेंगे? इसके बाद ये दो दो क्वाड्रेटिक का एक इनइक्वलिटी है, इसे हमें अलग से सॉल्व करना पड़ेगा। So let me do that. So now I am going to copy this again. I am getting a less than 49 by 20. इसमें 2 से डिवाइड करोगे तो that gives me a square minus 10a plus 24 into a square plus 10a minus 25 should be less than 0. Roots हम फाइंड करते हैं अगर हैं तो यहाँ पे रूट्स आ जाएंगे -12 नहीं 4 and 6, आंसर आ जाएगा 4 and 6, और यहाँ पे रूट्स आ जाएंगे minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a। Root में 200 आ रहा है, मतलब कुछ प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि अच्छा सा आंसर आना चाहिए। Let me check once, उल्टा चेक करते हैं। A square minus 10a plus 24, 2a square 20, ये तो सही है। This is a square minus b square किया था तो a plus B कुल है, a minus B ये भी ठीक है यहां से, तो this is b square. Okay, now see we got the problem. ये प्लस है यहाँ पे, ये प्लस है, -4 49 by 2, तो this will give you a plus b that is 2a square minus 20a plus 50, और दूसरा देखेंगे a minus b तो 2a square plus 20a minus 48। This is different. Try करते 2a square मतलब a square minus 10a plus 25 हो जाएगा। This is a square plus 10a minus 24 हो जाएगा। अब रूट्स निकालते हैं, ये तो a minus 5 का होल स्क्वायर है and this is इसके रूट्स आएंगे -12 and 2, roots will be -12 and 2। So number line अगर बनाओगे तो यहाँ आएगा -12, 2 and 5 and 5। 5 दो बार आया है ना, a minus 5 का स्क्वायर है तो 5 दो बार आएगा तो दो बार लिखना पड़ेगा। साइन लगाएंगे तो I will get plus minus minus and plus. Inequality में भी देखोगे इक्वल भी आएगा, इक्वलिटी भी लिख देते। So finally what we need is less than equal to 0। Less than equal to 0 देखोगे तो हमें मिलेगा -12 to 2। साथ में 49/20 से छोटा भी होना चाहिए। 49/20 मतलब 2 पॉइंट समथिंग, 2 पॉइंट समथिंग से छोटा है। So this is your correct answer. मतलब ए का वैल्यू -12 से 2 के बीच में कुछ भी ले लो, इस क्वाड्रेटिक अपॉन क्वाड्रेटिक का रेंज कुछ भी आ सकता है। That is the whole idea. तो लगभग लगभग मैंने सारे इस टाइप के क्वेश्चन जो भी प्रोफाइल हो सकता था, जो भी टाइप के क्वेश्चंस हो सकते थे, वो मैंने कवर कर दिया है। And now will go for some other concept. Thank you.